जिला से समाचार के इस बुलेटिन की आज हम शुरुआत करेंगे हमीरपुर जिला से और बात करते हैं केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर के दौरे से जुड़ी खबर की। केंद्रीय सूचना व प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने सभी विभागों को अपने लक्ष्य निर्धारित समय में पूरा करने के निर्देश दिए हैं। वे आज हमीरपुर में अपने दो दिवसीय दौरे के दौरान दिशा कमेटी की तिमाही बैठक की अध्यक्षता करते हुए बोल रहे थे। बैठक के दौरान केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं पर भी विस्तार से चर्चा की गई। इस मौके पर अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा कि हमीरपुर जिले के साथ साथ पूरे संसदीय क्षेत्र में टीबी मुक्त अभियान चलाया गया है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि मेडिकल कॉलेज हमीरपुर का निर्माण कार्य जून महीने तक पूरा कर लिया जाएगा और यहां पर सीटी स्कैन मशीन चलाने के लिए कर्मचारी भी तैनात किए जाएंगे।
हमीरपुर को टीबी मुक्त करने के लिए, लेप्रेसी मुक्त करने के लिए हमने अभियान चलाया है और हमारा प्रयास रहेगा कि देश के 745 जिलों में हमारा हमीरपुर सबसे आगे आए ताकि उसको टीबी मुक्त भी किया जा सके। हमारे मेडिकल कॉलेज है, उसका निर्माण कार्य अगले साल, इस साल जून तक पूरा हो जाएगा 2023 के जून तक पूरा हो जाएगा। थोड़ा विलंब हुआ है, कोविड के कारण भी उसमें विलंब हुआ, कुछ फंडिंग की समस्या के कारण विलंब हुआ, उसको भी पूरा किया गया। सिटी मशीन यहाँ पर नहीं थी, वो भी पूरी करवाई गई, लेकिन अब उसको चलाने वालों की दिक्कत है, वो भी विभाग को कहा गया है कि प्रदेश सरकार से बात करके डॉक्टर्स की जो कमी है उसको भी पूरा किया जाए ताकि यहाँ के स्थानीय निवासियों को बाहर ना जाना पड़े।
कांग्रेस नेता राहुल गांधी द्वारा हिमाचल में भारत जोड़ो यात्रा में दिए गए बयान पर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि लोकसभा में राहुल गांधी को बोलने का अधिक समय दिया गया और अध्यक्ष पर इस तरह के आरोप लगाना उचित नहीं है।
राहुल गांधी जी एक तरह से लोकसभा के स्पीकर महोदय पर आरोप लगा रहे हैं जो मुझे लगता है उचित नहीं है। हम सभी जानते हैं कि सदन में कोई पहली बार का सांसद भी आता है तो उसको भी लोकसभा के स्पीकर महोदय ने सदा टाइम दिया है बोलने का, और राहुल जी को तो जितना समय मिलता था उससे भी अधिक समय देने का काम कांग्रेस पार्टी के गिने चुने सांसद हैं, लेकिन उससे ज़्यादा टाइम कांग्रेस पार्टी को देने का काम सदन में हुआ है। अब इसके चलते भी अगर निराधार आरोप वो लगाते हैं तो मुझे लगता है इस बात पे दुख भी होना चाहिए और ये भी देखना चाहिए कि कितने समय कुल सदन चला और में से कितना समय राहुल गांधी जी ने सदन में बिताया।
बाद में केंद्रीय सूचना व प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने एक कार्यक्रम के दौरान एक से श्रेष्ठ स्मार्ट क्लासरूम की शुरुआत की और मेधावी छात्रों को एकाग्रता बढ़ाने के लिए school bag cum study table भी भेंट किए।